हेलो फ्रेंड, आज मैं one tucks blouse आपको कटिंग सिखाने वाली हूँ इस वीडियो में। तो मेन फैब्रिक यहाँ पर मैं ले ली हूँ और यहाँ पे अस्तर है, तो ये अस्तर के साथ मैं कटिंग सिखाऊंगी और यहाँ पे स्लीव डिजाइन के साथ फ्रेंड। तो यहाँ पे जो छोटे बच्चे के लिए ब्लाउज वन टक कैसे कटिंग करते हैं आपको इजीली समझाने वाली हूँ। तो फ्रेंड यहाँ पे फोर फोल्ड में मैं अस्तर को बिछा ली हूँ। पहले मैं अस्तर पे कटिंग करूँगी। तो शोल्डर में साढ़े चार इंच ले रही हूँ और यहाँ से मुझे तैयारी करनी है ग्यारह इंच का ब्लाउज और एक पॉइंट लेकर मैं यहाँ पे टोटल बारह इंच पे लंबाई ले रही हूँ। और आर्म होल की लेंथ मैं चार इंच ले लूँगी, इसमें हाफ ऊपर से स्टिचिंग के लिए ले लूँगी। उसके बाद चेस्ट का फोर भाग लूँगी सात इंच। यहाँ पे मैं आर्म होल की गोलाई भी दे रही हूँ, एक फ्रंट एक बैक के लिए। ऊपर से कमर की फोर भाग लगाऊंगी छः। तो यहाँ पे टोटल कमर के जो भी भाग है आपको ले लेना है, उसके में डेढ़ प्लस करके अब मार्जिन आपको ले लेना है इस तरह से फ्रेंड। उसके बाद टक पॉइंट का निशान यहाँ पे मैं चार इंच के दे रही हूँ। तो इस तरह से एक एक इंच का टक पॉइंट का निशान आप तीन इंच चौड़ाई की तरफ से दे सकते हैं फ्रेंड, छोटे बच्चे के लिए। और नेक तैयार करना है दो इंच चौड़ाई और दो इंच लंबाई ये बैक पल्ला के लिए। उसके बाद में यहाँ पे राउंड कर लेना है। फिर इसी में मैं ड्राइंग करूँगी फ्रंट पल्ला के लिए। तो यहाँ पे चार इंच के डिप देकर राउंड शेप दे दी हूँ फ्रेंड। उसके बाद कट कर लेना है। तो मैं एक साथ कट कर रही हूँ फ्रंट पल्ला और बैक पल्ला। आप चाहे तो अलग अलग कटिंग कर सकते हैं फ्रेंड। तो चलिए यहाँ पे कटिंग हो गई है और इसमें से एक पल्ला मैं निकाल देती हूँ कट करने के बाद। तो नेक मैं एक साथ कट कर दी हूँ बैक पल्ला की। तो यहाँ पे मैं निकाल के यहाँ पे साइड कर रही हूँ एक पल्ला को, ठीक है। तो अब फ्रंट पल्ला में बदलाव देना होगा आर्म होल की तरफ थोड़ा सा। उसके बाद में फ्रंट पल्ला की गलाई जो है डीप उसको भी निकाल देना है। तो यहाँ पे गला के डीप निकल चुकी है। अब यहाँ अगर आपको बटन सामने में रखना है तो यहाँ पे आपको खोल देना है ये पार्ट। अगर पीछे के खोलना है तो पीछे के पार्ट में खोल देना है। तो टक पॉइंट्स के यहाँ पे निशान मैं दे दी हूँ। तो फ्रेंड इस तरह से मेन फैब्रिक ले लेना है, फोर फोल्ड में बिछा लेना है। तो जो भी लंबाई है बस यही है, इसी में मुझे स्लीव भी बनाना है और इसी में बॉडी भी बनाना है फ्रेंड। तो यहाँ पे मेन फैब्रिक के ऊपर अस्तर मैं कट करके रख दे रही हूँ, दोनों को एक साथ कटिंग कर रही हूँ फ्रेंड बिल्कुल। तो यहाँ पे इजीली तरीके से एकदम कटिंग कर लेना है। बैक पल्ले के हिसाब से मैं कट कर रही हूँ, थोड़ा बढ़ा के कट करना होता है इस तरह से मेन फैब्रिक को। तो यहाँ पे चलिए मेन फैब्रिक कट हो गई है। अब यहाँ से एक पल्ला मैं निकाल लूँगी। तो यहाँ से मैं बैक पल्ला को अलग कर दे रही हूँ और फ्रंट पल्ला को यहाँ पे वापस से डबल बिछा लूँगी। डबल बिछाने के बाद यहाँ पे फिर से अस्तर वाली कपड़ा रख के यहाँ पे थोड़ा सा आर्म की गोलाई दे दूँगी और नेक की गोलाई कंप्लीट कर लूँगी फ्रेंड। तो यहाँ पे देखिए कंप्लीट हो गई फ्रंट पल्ला और बैक पल्ला की कटिंग फ्रेंड। तो इस तरह से आपको कटिंग कर लेना है ब्लाउज की। अब यहाँ पे स्लीव कटिंग करेंगे तो यहाँ पे डबल फोल्ड कर रही हूँ। ये कपड़ा सिर्फ नौ इंच का चौड़ाई लंबाई है फ्रेंड।
सॉरी लंबाई है नौ इंच है, चौड़ाई है यहाँ पे छः इंच है। तो यहाँ पे मैं जितना भी लंबाई है टोटल ले लूँगी और आर्म होल की गोलाई दो इंच पर दूँगी और मोहरी की तरफ टोटल ले लूँगी और यहाँ पे आर्म होल की गोलाई फ्रेंड नॉर्मल कटिंग कर लूँगी। उसके बाद में मेन फैब्रिक को रखना है अस्तर पे और अस्तर को भी कट कर लेना है फ्रेंड। तो इस तरह से आपको कटिंग कर लेना है बाजू की। तो यहाँ देखिए नौ इंच है और मुझे सात इंच आठ इंच और चाहिए, यानी टोटल सोलह इंच रेडी करना है। तो यहाँ पे फील की तरह तैयार करूँगी। यहाँ पे जर्जट की कपड़ा डबल फोल्ड में रख ली हूँ यहाँ पे। तो यहाँ देखिए दोनों बाजू के लिए कपड़ा एक साथ में रखी हूँ। तो इसकी चौड़ाई मैं तेरह इंच रखी हूँ और लंबाई आठ इंच रखी हूँ। तो टोटल यहाँ सोलह इंच मुझे रेडी करना है। फिल तैयार कुछ इस तरह से आएगा, दोनों तरफ से चुनटें आएंगी। और यहाँ पे दो इंच का पट्टी भी चौड़ाई रखी हूँ और मोड़ी के हिसाब से लंबाई रख ली हूँ फ्रेंड। तो इस तरह से पट्टी दो कट कर ली हूँ। तो यहाँ पे बाजू की कटिंग लगभग कंप्लीट कर ली हूँ। अब इसकी स्टिचिंग मैं आपको बताती हूँ एकदम बिल्कुल ईजिली तरीके से। तो यहाँ पे मेन फैब्रिक और अस्तर को पहले यहाँ पे अटैच करना होगा। तो यहाँ पे अस्तर के ऊपर मैं चारों तरफ से अटैच करके यहाँ से फिक्स कर लेती हूँ। उसके बाद में यहाँ पे देखिए दोनों बाजू की अस्तर अटैच मैं यहाँ पे कर ली हूँ। तो इस तरह से आपको पहले अस्तर अटैच कर लेना है फ्रेंड। उसके बाद में आपको यहाँ पे मैं फील तैयार करना सिखाऊंगी। तो एक पल्ला निकाल लेती हूँ जर्जट वाली। अब यहाँ किनारे से इस तरह से एक एक इंच की दूरी पे फील तैयार करूँगी पूरे मोहरी में। और यहाँ फील तैयार करने के बाद सामने से भी फील तैयार करने के बाद ये दो इंच का पट्टी को अटैच कर ली हूँ। तो यहाँ देखिए फ्रेंड सीधा सीधा मैं सिंपल एकदम प्लेट लगा दी हूँ और आप चाहे तो आयरन करके बैठा सकते हो फ्रेंड। तो चलिए यहाँ पे दोनों बाजू को मैं रेडी कर ली हूँ। ये अबाया स्टाइल बाजू है, अभी ये बहुत ट्रेंडिंग बाजू चल रही है अबाया में, ब्लाउज में। तो मैं ये ब्लाउज में देने के लिए डिजाइन बनाई हूँ। तो फ्रेंड यहाँ पे ब्लाउज के अटैच करना है अस्तर के ऊपर। तो यहाँ पे किनारे में चारों तरफ से सिलाई करके अटैच कर लेना है और टक पॉइंट का सिलाई यहाँ पे ज़रूर देना है। तो ये टक्स पॉइंट का सिलाई यहाँ पे एक इंच के दबाव में देना है फ्रेंड। तो यहाँ पे देखिए मेरा ये कंप्लीट हो गया बैक पल्ला सिलाई। तो फ्रेंड इस तरह से आपको सिलाई रेडी कर लेना है पहले बैक पल्ला को। अब लेते हैं फ्रंट पल्ला। तो फ्रंट पल्ला को अस्तर के ऊपर इस तरह से मिलाते हुए आपको आमने सामने रखना है। उसके बाद में फ्रंट पल्ला के ऊपर में यहाँ पे मेन फैब्रिक रख लेना है। रखने के बाद इसको भी अटैच चारों तरफ से सिलाई आपको रफली कर लेना है। उसके बाद टक्स पॉइंट का सिलाई जो होती है उसको एक एक इंच के दूरी पर ज़रूर देना है फ्रेंड। इस तरह से चार इंच का लंबाई में दी थी। तो इस तरह से आपको सिलाई अटैच करने के बाद ऊपर से मैं दिखा देती हूँ, आठ इंच पे आ रहा है टक्स पॉइंट का मेन पॉइंट। तो यहाँ पे इस तरह से आपको रेडी कर लेना है। तो फ्रेंड यहाँ पे रेडी मैं कर ली हूँ फ्रंट पॉइंट का ये निशान के ऊपर सिलाई।
तो इस तरह से सिलाई करने के बाद मिलाते हुए शोल्डर को ज्वाइन करना है, बैक पल्ला फ्रंट पल्ला को रखकर। तो यहाँ देखिए शोल्डर ज्वाइन करके मैं यहाँ पे कंप्लीट कर ली हूँ। अब यहाँ पे स्लीव ज्वाइन करूँगी। तो बिल्कुल इजली तरीके से आपको स्लीव ज्वाइन करना है, बस सेंटर में सेंटर मिलाना है बाजू को और शोल्डर को, और यहाँ से इस तरह से घुमाते हुए गोलाई में आपको सिलाई कर लेना है फ्रेंड। तो यहाँ पे एक तरफ सिलाई हो चुकी है, दूसरी तरफ भी सिलाई आपको सेम तरीके से आपको स्लीव कटिंग किया हुआ है, बस सिलाई कर लेना है। तो यहाँ पे स्लीव को ज्वाइन कर ली हूँ फ्रेंड। स्लीव ज्वाइन करने के बाद अब एक दूसरे के ऊपर इस तरह से आपको रखना है, मिलाकर मिलाकर रखने के बाद में बाजू की तरफ एक साइड से इस तरह से फिटिंग की सिलाई देनी होगी। तो बाजू से लेकर चेस्ट नीचे कमर तक आपको सिलाई लगा लेना है। फिर दूसरे साइड सेम फिटिंग आपको सिलाई लगा लेना है नीचे तक। सिलाई लगाने के बाद साइड में आपको इस तरह से रखना है और यहाँ पे भी अटैच करना होगा। नीचे में एक इंच की दबाव देकर नीचे में फोल्ड करके आप हेम कर सकते हो। उसके बाद काज पट्टी बटन पट्टी दोनों यहाँ पे दो दो इंच का पट्टी मैं ले ली हूँ। डबल फोल्ड करते हुए इस तरह से अटैच कर लेना है दोनों साइड में। तो एक अटैच होगी बाहर की तरफ, एक अटैच होगी अंदर की तरफ फ्रेंड, जैसे हम बनाते हैं ब्लाउज में काज पट्टी हुक पट्टी। तो दोनों रेडी करने के बाद कुछ इस तरह से मैंने काज पट्टी और हुक पट्टी को रेडी कर ली हूँ फ्रेंड। अब यहाँ पे फिटिंग भी लगा ली हूँ साइड में और नीचे की भी सिलाई मैं कंप्लीट कर ली हूँ। अब मैं सीधा करके आपको दिखाती हूँ, तो इसके लुक आपको मस्त लगने वाली है फ्रेंड। तो ये देख सकते हैं बाजू की डिज़ाइन कितनी मस्त आई है फ्रेंड। तो यहाँ पे बाजू का डिज़ाइन फिल तैयार के साथ मैं बनाई हूँ, क्योंकि इसका कपड़ा बहुत कम था इसलिए अलग से मुझे जॉर्जेट का कपड़ा लेना पड़ा। अब यहाँ पे नेक तैयार करेंगे कॉटन के कपड़े से। तिरछी पट्टी आपको कट कर लेना है और इस तरह से ऊपर से ज्वाइंट करना है। ज्वाइंट करके पलट देना है, पलट के अंदर की तरफ आपको सिलाई लगा लेना है या हेम कर लेना है फ्रेंड। तो बस यहाँ नेक तैयार मैं इजली तरीके से कर ली हूँ। अब यहाँ नेक तैयार हो चुकी है फ्रेंड। तो यहाँ पे ब्लाउज रेडी है। तो ब्लाउज रेडी करने के बाद लास्ट में काम आता है यहाँ पे काज पट्टी और बटन पट्टी लगाना है, यानी हुक लगाना है, आई बनाना है। तो यहाँ पे निशान मैं दे दी हूँ, चार से पाँच निशान दे दी हूँ। अब इस निशान के ऊपर रख के थपथपाना है और दूसरा तरफ निशान ऑटोमेटिक आ जाएगा। यहाँ पे आपको लगा लेना है हुक पट्टी और काज पट्टी। तो फ्रेंड अब यहाँ पे ब्लाउज की लुक देख लीजिए फ्रेंड। यहाँ पे हाथ वाली स्लीव कितनी मस्त लग रही है। तो ये छोटे बच्चे की ब्लाउज है, आठ से दस साल की बच्चे की ब्लाउज। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा हाइट रख सकते हैं मेन मेथड से। तो यहाँ पे देख सकते हैं पहनने के बाद बच्चे का लुक कितना मस्त आ रहा है फ्रेंड। तो यहाँ पे हाथ की स्लीव की डिज़ाइन देखिए और बच्चे की बॉडी में परफेक्ट आ गया, कहीं से कोई झोल नहीं आ रहा है फ्रेंड। तो इस तरीके से आप बाजू का डिज़ाइन और ब्लाउज की कटिंग करके आप इजीली तरीके से बना सकते हो, डिज़ाइन कर सकते हो कम फैब्रिक में। तो ये ब्लाउज सिर्फ हाफ मीटर था और नौ इंच का स्लीव चौड़ाई था फ्रेंड। तो मिलती है अगली वीडियो में, बाय बाय।